हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। और आज हम पढ़ने वाले हैं रीजनिंग के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए कि आधी बार पता ही नहीं चलता इसका आंसर कब आएगा, मतलब कितनी देर में आएगा। तो टॉपिक है रीजनिंग का कौन सा, लुप्त संख्या फाइंड करना, मतलब find missing number. तो मिसिंग नंबर फाइंड करने में कोई ऐसा परफेक्ट नियम नहीं है कि यही नियम लगाओगे और आंसर आ जाएगा। तो हमें इसमें मैथ्स के कैलकुलेशन बहुत कुछ करनी पड़ती है, गुणा भी करने पड़ेंगे, गुणा प्लस माइनस सब कुछ करना पड़ेगा, और उसके बाद स्क्वायर और क्यूब भी करने पड़ेंगे। तो हमें यहां पर यह पता नहीं होता कि नियम लगेगा कौन सा, उसके लिए थोड़ा टाइम भी वेस्ट हो जाता है। तो ये सवाल कैसे होते हैं और अभी लेटेस्ट एग्जाम में किस तरह का पैटर्न चल रहा है, मतलब अभी लेटेस्ट एग्जाम में क्या-क्या सवाल पूछे गए हैं और हमें कहां ध्यान रखना है, ये आपको आज मैं सिखाने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो देखो, पहला सवाल लिखा है और ये सवाल एक नहीं तीन चार एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है, लेकिन कहीं कहीं घूम फिर के वापस आ ही जाता है। और एक एग्जाम ऐसा भी हुआ है जिसमें इसके तीन ऑप्शन ऐसे थे जो सब के सब सही थे, बाद में उस सवाल को हटाना पड़ा। तो मैट्रिक्स में या ये लुप्त संख्या ज्ञात करने वाला जो टॉपिक है, इसके अंदर एक से ज्यादा आंसर आ सकते हैं, ठीक है, बस तरीके सही होने चाहिए, बाकी एक से ज्यादा भी आंसर आ सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं कि यहां पर कौन सा तरीके लेंगे और क्या नंबर हमें ध्यान रखना और कैसे पता चलेगा। जैसे ये नंबर आया तीन चार पांच छह आठ दस बारह तेरह, यहां क्वेश्चन मार्क है। आपको सबसे पहले ये चेक करना है कि यहां पर कोई पैटर्न है क्या। पैटर्न का मतलब ये होता है कि एक तरफ सिर्फ बड़ी-बड़ी संख्या हो और बाकी तरफ छोटी-छोटी संख्या हो, ऐसा कोई पैटर्न चल रहा हो। जैसे देखो तीन चार पांच उधर बढ़ा है, छह आठ दस उधर बढ़ा है, बारह तेरह उधर बढ़ा है, तो इसका मतलब इधर वाला जो नंबर है वो इनसे तो छोटे ही आएगा, मतलब बारह और तेरह से छोटा ही नंबर आएगा, तो यहां से छोटा नंबर आएगा। अब ये कि पैटर्न क्या बनाता है हमें वो ढूंढना है। तो इसमें आप एक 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 शुरू करता हूं, मैं आपको एक एक पैटर्न बताता हूं। जैसा सॉल्यूशन नंबर वन, क्या हमें आंसर कैसे ढूंढने होते हैं और क्या क्या आंसर मिल सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले तीन और चार पांच, तो हम ये ढूंढते हैं कि तीन चार से पांच कैसे बन सकता है, ठीक है, तीन और चार से पांच कैसे बन सकता है, या फिर आप यूं भी ले सकते हो कि जो चार है बीच वाला वो तीन और पांच से कैसे बन सकता है, ठीक है। आप ऐसा कोई नियम नहीं कि पांच ही बनाओ, आप इधर से इधर बनाओ, इधर से इधर बनाओ, सब चलेगा। तो यहां से हम सबसे पहले ये देखते हैं कि तीन और चार से पांच कैसे बन सकता है, ठीक है। तो यहां तीन और चार, चार का आधा कर सकते हैं, सम संख्या है, चार का आधा कितना हुआ दो, यहां कितना है तीन, तीन और दो जोड़े तो कितना हो सकता है पांच, पांच हो सकता है। इसका मतलब यहीं पर सॉल्व भी करना, यहीं पर उसका आंसर भी है उसी लाइन में ही। तो सेकंड देखो क्या है, छह और आठ है, तो छह को मैं है जैसा रखूं, आठ को क्या कर दो आधा कर दो, तो आठ का आधा कितना हुआ चार, छह ये ना चार ये कितना हो गया दस हो गया। इसका मतलब ये कि दो जगह अगर हमें सेम आंसर मिल जाए तो दो जगह अगर सेम आंसर मिल जाए तो तीसरी जगह का आंसर उसी पैटर्न से आपको फॉलो करना है। तो इसका सॉल्यूशन लिख लेता हूं मैं। देखो सबसे पहला सॉल्यूशन हम क्या कर रहे हैं, तीन का तीन है, जो चार है उस चार का हम कर रहे हैं आधा, तो तीन और चार का आधा या दो, तो तीन और दो हमें कितना मिल गया पांच। क्लियर। सेकंड में जो छह है प्लस आठ जो है उस आठ का आधा, तो आठ का आधा हुआ चार, तो छह और चार मिलकर हो गया दस। क्लियर। तो हम तीसरे में अब क्या करेंगे देखो, तो यहां पर हमें फर्स्ट नंबर नहीं पता, लेकिन यह पता है कि इसका आधा करना है बारह का, और फाइनल आंसर कितना मिलेगा ये भी पता है कि ये तेरह है, तो तेरह आना चाहिए। तो तेरह में आपने यहां से कितना जोड़ रखा है छह, तो और कितना जोड़े कि तेरह हो जाए, तो छह में कितना जोड़े सात, तो सात प्लस छह कितना हो जाएगा तेरह। इसका मतलब ये हुआ कि इस पैटर्न से अगर चलते हैं तो हमारा आंसर जो आया वो कितना आया सात आया। तो मैं लिख देता हूं इसके जो आंसर है वो क्या क्या हो सकते हैं। तो इसका पहला आंसर आया वो है सात। क्लियर, ठीक है। अब ये पैटर्न आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, ऐसा नहीं कि मैंने ये किया है आप इधर से करो, आप चाहो तो रिवर्स उधर से ले सकते हो, ऊपर नीचे कोई ट्राई कर रहा लग रहा हो तो ऊपर से नीचे बना रहे हो तो बना सकते हो, लेकिन आपको जो तरीका लगे। अभी तो मैंने सिर्फ एक सॉल्यूशन दिया है, ठीक है। अब चलते हैं सॉल्यूशन नंबर सेकंड पे कि इसका सॉल्यूशन और क्या हो सकता है, हम और कैसे सोच सकते हैं। तो देखो अगर हम यहां से देखें कि अभी हमने तीन और चार लेके पांच बनाया, अब हम सोचे कि ये तीन है ना ये पांच, इससे चार बनाया जाए तो कैसा बन सकता है। तो आप देखो तीन और पांच कितना होता है आठ, और आठ का आधा कितना हुआ चार। तो इसका मतलब फर्स्ट और लास्ट संख्या को जोड़ के उसका आधा कर दो, बीच की संख्या बन रही है। तो फिर सेकंड में चेक करो क्या ऐसा हो रहा है, तो छह और दस जोड़ो कितना हुआ सोलह, और सोलह का आधा कितना है आठ, हो रहा है आराम से। दो जगह पैटर्न फॉलो होना चाहिए तो तीसरी जगह पैटर्न फॉलो हो जाएगा। तो क्या हो रहा है देखो, फर्स्ट नंबर लास्ट नंबर का आधा कर दो जोड़ के, तो फर्स्ट और लास्ट को जोड़ के आधा करें तो उससे बन जाता है बीच वाला नंबर, ये आया चार। अब आते हैं फर्स्ट नंबर है छह, लास्ट नंबर है दस, इनको जोड़ के आधा करते हैं तो ये हो गया सोलह, और सोलह का आधा ये हो गया आठ। क्लियर। अब आता है फर्स्ट नंबर जो हमें नहीं पता है, यहां पर क्वेश्चन मार्क है, नहीं पता है, प्लस लास्ट नंबर पता है तेरह है, और इनका आधा करें तो जितना भी आधा करने से आए हमारा फाइनल आंसर बारह आना चाहिए। तो आप समझो कि बारह आना चाहिए तो बारह किसका आधा होता है, तो इसका मतलब है इससे पहले यहां पर चौबीस होना चाहिए, ताकि चौबीस का आधा करने से हमें बारह मिल जाए, और चौबीस हमें लाना है यहां जोड़ने से। तो अगर मुझे चौबीस यहां जोड़ने से लाना है तो आप समझो कि यहां का नंबर क्या होना चाहिए कि जो चौबीस बना दे। तो तेरह में मैं कितना जोड़ूं कि चौबीस बना दे, तो तेरह में मैं कितना जोड़ूं ग्यारह, तो ग्यारह प्लस तेरह चौबीस हो जाएगा, और चौबीस का आधा बारह हो जाएगा। इसका मतलब हुआ कि यहां पर हमें कितना जोड़ना पड़ रहा है ग्यारह, तो इसका सेकंड आंसर हमें और क्या मिल गया ग्यारह मिल गया।
ठीक है, तो 11 और 13 24 और 24 का आधा 12 हो गया। डन। चलो अभी तो दो ही हुए हैं। अभी देखो आगे, पहले ही पहला सवाल मैं आपको इसलिए ऐसा बता रहा हूं कि ध्यान ना, मैट्रिक्स में सॉल्व करने के तरीके बहुत होते हैं। मतलब सोचो आप एग्जाम में ये सॉल्व कर रहे हो और हो सकता है ऑप्शन में 7 ही नहीं हो, तो आप देखोगे कि मेरा आंसर तो 7 आ रहा है ना, ऑप्शन ही गलत होंगे। ऐसा नहीं है, हो सकता है उसने ये वाला तरीका सॉल्व ही नहीं करवाया हो और ऑप्शन में दूसरे वाले तरीके दिए हो, इसलिए चलो अभी तो और आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं सॉल्यूशन नंबर थर्ड, तीसरे पे, कि इसका और सॉल्यूशन क्या हो सकता है, तो वो और देख लेते हैं। अब यहां पर जो है ये जो सवाल है ये थोड़ा सा और आगे बढ़ाएं, तो इसको आगे बढ़ाने से हम अब चलते हैं इसके स्क्वायर पे। तो तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर और पांच का स्क्वायर करते हैं। तो तीन का स्क्वायर दोस्तों कितना है 9, चार का स्क्वायर कितना है 16, पांच का स्क्वायर कितना है 25। क्या इनमें कोई रिलेशन है? तो 9 प्लस सोलह, नौ प्लस सोलह कितना होता है 25, और ये सामने कितना लिखा है 25। इसका मतलब क्या हुआ कि तीन स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर इक्वल टू फाइव स्क्वायर, मतलब ये है पाइथागोरस जो है उसके सेट, मतलब तीन स्क्वायर और चार स्क्वायर का योग हमेशा पांच स्क्वायर के बराबर होता है। तो इसका मतलब हुआ फर्स्ट वाले का स्क्वायर और सेकंड वाले का स्क्वायर दोनों किसके बराबर है, पांच स्क्वायर के बराबर। एक सॉल्यूशन यहां से ये बैठता है, तो क्या सेकंड भी सही है क्या? तो सेकंड में है छह स्क्वायर प्लस आठ स्क्वायर इक्वल टू टेन स्क्वायर, हो रहा है नहीं हो रहा है चेक कर लो। तो ये है 36, ये है चौसठ, आठ स्क्वायर और टोटल मिला के कितना हो गया 100। हाँ बिल्कुल बैठ रहा है। तो इसका मतलब दो जगह बैठ गया है, तो तीसरे को तो हमें बिठाना ही है। तो तीसरा क्या है वो देखो, तो तीसरा कह रहा है कि 12 का स्क्वायर, यहां से 13 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर है 144, 13 का स्क्वायर है 169। और अब आता है कि यहां क्या होना चाहिए, तो 169 हमें आंसर लाना है, ठीक है, जोड़ के लाना है। तो 144 हमारे पास है, 169 लाना है, तो यहां कितना होना चाहिए, तो इसमें से घटा के देख लो कितना और ऐड करें। <clears throat> 9 में से 4 5 और 6 में से 4 2, तो इसका मतलब हुआ कि यहां पर कितना जोड़ दो आप 25, 25 जोड़ो 144 में तो एक सौ उनसत्तर आ जाएगा। अब 25 किसका स्क्वायर होता है, तो 25 होता है किसका स्क्वायर, 5 का स्क्वायर। इसका मतलब हुआ कि यहां का नंबर कितना हो सकता है 5, तो यहां पर तीसरा आंसर जो आया वो कितना आया 5। क्लियर। अब मैंने आपको शुरू में बोला था कि ये सवाल बहुत सारे एग्जाम में आ चुका है और एक एग्जाम ऐसा ऐसा भी आया हुआ है जिसमें तीन ऑप्शन, तीनों के तीनों ऑप्शन में थे, जो तीनों ही राइट है, इसलिए उसको बाद में जाके सवाल को हटाना पड़ा था, डिलीट करना पड़ा था। ठीक है, तो ध्यान रखना एक ही सवाल को आप इतने तरीके से सॉल्व कर सकते हो, आंसर अलग-अलग ला सकते हो। तो अब सोचो, आपने माना कि फर्स्ट और सेकंड सॉल्व किया, एग्जाम में ये दोनों ऑप्शन में नहीं है, तो हमारा दिमाग वही खराब हो जाता है कि ये क्या है, हम सॉल्व कर रहे हैं ऑप्शन भी नहीं है, इसका मतलब ऑप्शन गलत है, लेकिन हो सकता है उसने ये पैटर्न यूज किया हो। तो इसलिए मैट्रिक्स का सवाल एग्जाम में सिंपल जब तक आंसर दिख जाए ठीक है, अदरवाइज एग्जाम में सबसे लास्ट में करना, ताकि आपका टाइम जो है ज्यादा वेस्ट नहीं हो।
लेकिन अब कैसे करना है वो मैं आपको पैटर्न आगे आगे हर सवाल में सिखाता रहूंगा कि हर सवाल को कैसे देखा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और तो अगला सवाल है यहां से three two four forty eight three five one thirty one two five question mark. अब मैंने ऊपर से इधर ही क्यों पढ़ा, क्योंकि इसमें एक पैटर्न बन रहा है और वो पैटर्न क्या है, वो पैटर्न है ये कि यहां नीचे नीचे जो संख्या है वो देखो बड़ी बड़ी संख्या दे रखी है। इसका मतलब नीचे नीचे संख्या अगर बड़ी बड़ी है तो इसका मतलब फिक्स है फिर कि ऊपर से इन संख्याओं का इससे कोई ना कोई कनेक्शन बनेगा। ठीक है, ये पहचानने के तरीके होते हैं। तो ऊपर से यहां कनेक्शन कौन सा बन रहा है हमें वो चेक करना है। तो देखो 48 प्लस तो आने से रहा क्योंकि संख्या तो बड़ी है, तो एक बार गुणा करके चेक कर लो। तो 3 मल्टीप्लाई 2, 3 इंटू दो छह, छह इंटू चार चौबीस, यहां कितना लिखा है 48। बात समझ में आ गई होगी। गुणा करने से हम 24 तक पहुंच गए, लिखा 48 है, इसका मतलब क्या हुआ 24 का डबल लिखा है। तो क्या चेक करो सेकंड में है कि नहीं, तो 3 2 4 ये हुआ 24, 24 को 2 से मल्टीप्लाई करें तो ये होता है 48। अब सेकंड में ऐसा है या नहीं है, तो 3 मल्टीप्लाई 5 और इसका गुण मल्टीप्लाई करें 1 से, 3 मल्टीप्लाई 5 15, 15 का 1 से 15 15, और 15 को गुणा करें 2 से तो 15 इंटू दो कितना हुआ 30, सेकंड में 30 लिखा हुआ है। इसका मतलब परफेक्ट नियम बैठ गया हमारा। अब यहां दो जगह है, अच्छा ऐसा भी हो सकता है दोस्तों एक और, कभी कभी जैसे ये दो का गुणा हो रहा है ना, तो फर्स्ट में दो का गुणा हो जाए, सेकंड में तीन का गुणा हो जाए, तो थर्ड में फोर का गुणा हो सकता है। मतलब एज अ सीरीज के हिसाब से ये सीरीज मतलब पैटर्न चल सकता है, दो का गुणा, तीन का गुणा, चार का गुणा, और सेम है तो फिर सेम चलने दो। तो ये पैटर्न है इसके। अब देखो लास्ट वाला, एक इंटू दो इंटू पांच, तो एक इंटू दो दो, दो इंटू पांच कितना हुआ दस, और दस को हम गुणा करेंगे किससे दो से, तो दस इंटू दो, दस इंटू दो कितना हो गया बीस। मतलब इस सवाल का जो आंसर है वो आंसर यहां पर क्या आ जाएगा बीस आ जाएगा। अब इसमें आपको अलग से सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें पैटर्न डायरेक्ट था, मतलब आपने गुणा किया चौबीस मिल गया, अड़तालीस आ ही रहा। अब अड़तालीस अलग से और कैसे आ सकता है, इस पर ढूंढने की नौबत नहीं आएगी। तो ये होते हैं कुछ पैटर्न जो हमें एग्जाम में जल्दी आंसर दिला सकता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। और अगला सवाल है आठ दो तीन चार पांच छह फोर्टी एट और ट्वेंटी वन। अब नेक्स्ट क्या आएगा हमें ये सोचना है। तो देखो वापस पैटर्न पे आते हैं, यहां क्या लिखा है 48, यहां क्या लिखा है 21। इसका मतलब फिक्स है कि संख्याएं इधर बड़ी चल रही है तो ऊपर से नीचे ही कोई ना कोई कनेक्शन होगा। तो यहां से हमें कोई कनेक्शन ढूंढना है जिससे 48 आ जाए। अब 8 है, मैं 8 को 4 से गुणा करूं तो 8 चौक 32 होता है, तो यहां से 48 नहीं आएगा। चलो और तरीका देखो, तो और क्या कर सकते हैं, तो 8 प्लस 4 अगर मैं कर दूं तो 8 प्लस 4 कितना हो गया, ठीक है, प्लस माइनस गुणा कुछ भी कर सकते हो स्क्वायर। 8 प्लस 4 कितना 12, 12 को गुणा करूं 4 से तो 48 आ सकता है।
अब ये कि गुणा चार कौन सा वाला, तो मैं ये समझू कि ये जो सेकंड नंबर है उसी को वापस गुणा कर दिया जाए तो 48 आ सकता है। तो क्या सेकंड में ऐसा है? तो दो प्लस पांच हुआ, दो प्लस पांच कितना हो गया सात, और सात को गुणा पांच से करें तो सात पांच तो पैंतीस होता है, मतलब ये नहीं आ रहा है। इसका मतलब हुआ कि ये भी नहीं कर रखा है। तो फिर आते हैं फिर और तरीका हम क्या ले सकते हैं, तो देखो यहां से हमने ऐसे किया तो नहीं आ रहा है। अब आते हैं कि पैटर्न कैसे पता करें, फिर क्या तरीका है, तो देखो तरीका बताता हूं। यहां 48 है, हम यहां से यहां जोड़ रहे थे तो कितना आ रहा था, तो आठ प्लस चार, आठ प्लस चार बारह आ रहा है, और हमें यहां पर 48 लाना है, तो यहां आठ चार बारह का गुणा हमें करना पड़ेगा चार से, तो 48 आएगा। सेकंड में अगर जोड़ते हैं तो दो प्लस पांच कितना आया, सात आया। हमें गुणा करने से 21 लाना है, तो सात हमारे पास है, तो गुणा हम किसका करें, तीन का, तो 21 आएगा। अब हमें बस ये ढूंढना है कि चार कैसे आ रहा है ना तीन कैसे आ रहा है। नंबर आपके पास यही है आठ चार दो पांच, कि चार कैसे आ रहा है ना तीन कैसे आ रहा है, तो दोस्तों ढूंढो थोड़ा सा मिल जाएगा। चार कैसे आ रहा है, तो आठ और चार दोनों में चार का अंतर है, दो और पांच दोनों में तीन का अंतर है। अच्छा डिफरेंस, अंतर का मतलब प्लस माइनस नहीं देखना आपको कि छोटा आगे बड़ा पीछे, उससे नहीं, अंतर डिफरेंस ओनली। तो दो और पांच में तीन का अंतर हो रहा है, आठ और चार में चार का अंतर हो रहा है, इसका मतलब दोनों जगह अंतर बैठ रहा है। तो ये जो सवाल बनाया गया है उस सवाल में क्या किया गया है कि पहले तो दोनों नंबर जो है उनको प्लस कर लो और बाद में दोनों नंबर जो है उनका डिफरेंस ले लो, मतलब बड़े में से छोटा नंबर घटा दो, तो बड़े में से छोटा नंबर घटा दो ऐसे। तो यहां से आठ और चार बारह, और यहां से हो गया चार, ये हो गया फोर्टी एट, यहां पर आया सेवन, ये हो गया थ्री, और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। क्लियर हुआ? तो यहां से सवाल ऐसे बनते हैं, तो आपको एक एक चीज को ध्यान रखना पड़ेगा। अब आते हैं लास्ट में, थ्री प्लस सिक्स लेंगे और सेकंड यहां से गुणा करेंगे तो सिक्स माइनस थ्री करेंगे, तो थ्री प्लस सिक्स कितना हो गया नाइन, और सिक्स माइनस थ्री कितना हो गया थ्री, तो नाइन मल्टीप्लाई थ्री कितना हो गया ट्वेंटी सेवन। तो इस सवाल का जो आंसर है वो आएगा ट्वेंटी सेवन। क्लियर? बढ़े आगे, चलो नेक्स्ट देखो। नेक्स्ट है ट्राइंगल में, और ट्राइंगल में ऐसे सवाल बहुत इजी भी होते हैं, थोड़ा से जल्दी मिल जाए। जल्दी कैसे मिलेंगे, इसका भी तरीका एक जोड़ है। तो जल्दी कैसे मिलेंगे, तो यहां सेंटर में नंबर देखो 49 है, यहां सेंटर में कितना है 25 है, और कॉर्नर पे चल रहा है एक चार और तीन। अब ये जो नंबर लिखे हैं बड़े बड़े, इन नंबर की तरफ ध्यान दो, सब पता चल जाएगा। यहां पर बड़ा नंबर है 49, और 49 क्या होता है, सात का स्क्वायर होता है। यहां का बड़ा नंबर है 25, और 25 क्या होता है, पांच का स्क्वायर होता है। इसका मतलब है कि ये नंबर स्क्वायर से बने हुए हैं। तो पूछा है कि यहां का नंबर क्या आएगा, तो ये भी तो किसी के स्क्वायर से आएगा। अब आते हैं कि ये है सात का स्क्वायर, तो सात कहां से आया, तो दोस्तों इसके दो तरीके हैं।
ये जो नंबर होता है यहां का सेंटर, वो या तो इधर और इधर इनके रिश्तेदार होगा, या तो इनका रिश्तेदार होगा, इधर नहीं हुआ तो जस्ट सामने वाले उधर का रिश्तेदार होगा। तो ये आपको पैटर्न है ढूंढने के कि या तो इनका रिश्तेदार होगा या उधर से। तो अभी ये किसका रिश्तेदार है, तीन और चार वाले का। तो तीन प्लस चार मिलाकर सात होता है, तो ये सात का स्क्वायर है। यहां पच्चीस लिखा था, ये चार और ये एक, तो चार प्लस एक कितना हुआ पांच, तो ये पांच का स्क्वायर है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो सेंटर नंबर लिखा है वो उसके आस पड़ोस में जो कॉर्नर नंबर है उनको जोड़ के स्क्वायर किया है। तो यहां पर है तीन और इधर कितना है एक, तो तीन और एक कितना हुआ चार, तो यहां क्या आएगा चार का स्क्वायर आएगा। तो चार का स्क्वायर, तो चार का स्क्वायर यहां कितना हो गया सोलह, तो वहां पर नंबर आएगा सोलह। आया चम्मच में, ठीक है। तो ये चम्मच में आता रहे, ध्यान रखना, हर एक पैटर्न में सिखा दूंगा और जितने लेटेस्ट भर्तियों में सवाल है सब आएंगे, ए टू जेड सब सिखाऊंगा, बस कंटिन्यू आप तो बस चीजें देखते रहना। चलो नेक्स्ट पैटर्न देखो। अब नेक्स्ट में क्या हो रहा है, दो ट्रायंगल आ गए, दो ट्रायंगल में तो इसका ट्रायंगल का यहां देखो ये नंबर दिया है और ये नंबर यहां पूछा है, तो इसका मतलब ये साफ है कि यहां का नंबर जिस पैटर्न से आ रहा है वो पैटर्न आपको यहां फॉलो करना है। अब आते हैं ये पैटर्न कैसे आया है, 72 कहां से आ रहा है, तो ये है पांच, ये है दो और ये कितना है एक। अब इससे हमें 72 लाना है, तो तरीके क्या है, या तो इनका तीनों का गुणा कर लो या इनका तीनों का प्लस करके उसका स्क्वायर करो या गुणा करो, ऐसे कुछ करो और 72 लाना है। तो पहले हम देखते हैं कि यहां से, अच्छा सेपरेट सेपरेट स्क्वायर भी कर सकते हो आप, कि इसका अलग स्क्वायर, इसका अलग, इसका स्क्वायर करके ऐसे भी कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं अपन एक एक चीज। पांच का स्क्वायर पच्चीस, दो का स्क्वायर चार, पच्चीस और चार ट्वेंटी नाइन उनतीस, और एक का स्क्वायर एक, तो उनतीस और एक तीस, और तीस से बहत्तर तक पहुंचना पॉसिबल नहीं है क्योंकि थर्टी का डबल भी कर दो तो भी नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब सेपरेट स्क्वायर नहीं हो सकता। फिर आता है पांच और दो सात, सात और एक कितना हुआ आठ, तो सात और एक आठ है, और आठ से हमें पहुंचना है बहत्तर सेवेंटी टू तक। तो इसका मतलब है हमने जोड़ा तो हमें जोड़ने से मिला आठ, और आठ से हमें लाना है कितना सेवेंटी टू, बहत्तर लाना है। तो आठ से बहत्तर कैसे लाया जाए आप ये देख लो। तो आठ से बहत्तर कैसे लाया, तो आठ का गुणा किससे हो जाए नौ। अभी नौ कौन सा है, तो नौ मतलब है कि इसके अगला वाला नंबर, आठ से अगला नंबर वो है नौ। और कभी भी मैथ्स में एक नई चीज और सिखा रहा हूं और देखना, कभी भी दो पड़ोसी का गुणा आ जाए ना, वो एक तरीका और भी है इसका, पड़ोसी का गुणा जहां कहीं दिखे एक तरीका और होता है, और वो क्या है वो भी देखो। पांच प्लस दो प्लस एक जोड़ने से आया आठ। आप क्या करो इसका स्क्वायर कर लो, ठीक है, आठ का स्क्वायर करो और इसमें वापस आठ जोड़ के देखो सेम नंबर ही आएगा। तो आठ का स्क्वायर में आठ जोड़ दो, आठ का स्क्वायर कितना है चौसठ, और चौसठ में कितना जोड़ दो आठ, वापस कितना आया बहत्तर।
तो इसका मतलब है मैथ्स में ये तरीका याद रखना, जब कभी आप पड़ोसी का गुणा करते हो ना तो वो एक ही बात है कि उसका स्क्वायर में वही नंबर जोड़ रहे हो आप, क्योंकि आठ का स्क्वायर बना आठ आठ बार है और प्लस आठ मतलब आठ नौ बार हो गया है, तो यहां पर भी आठ नौ बार ही था। ठीक है, जहां नहीं समझ आया तो वापस देखो, जैसे तेरह इंटू चौदह है तो तेरह इंटू चौदह का और मतलब क्या है कि तेरह के स्क्वायर में तेरह जोड़ रखा है। तो भले ही कोई ऐसा सॉल्व करे ऐसा सॉल्व करे, एक ही बात है। तो आप किसी भी नंबर को अगले वाले से गुणा करके भी ये सवाल सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, अब जैसे देखो आप आंसर लेते हैं कि इस सवाल का आंसर क्या है। तो इसमें नंबर क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा है तीन, फिर यहां लिखा दो और यहां है चार। तो पहले क्या करेंगे, हम तीनों नंबर को जोड़ देते हैं। तो three plus two plus four, three plus two five, five four कितना नाइन, तो ये हो गया नौ। अब नाइन का मल्टीप्लाई किससे कर दो, टेन से, तो नाइन मल्टीप्लाई टेन, तो नाइन मल्टीप्लाई टेन कितना हो गया नाइनटी। तो इस सवाल का आंसर कितना आएगा, नाइनटी आएगा। आया समझ में? तो ये होता है एक पैटर्न को देखो, उससे आंसर कैसे आया वो देखो और फिर वहां जाके सॉल्व कर लो। नेक्स्ट देखो, और अगला सवाल में क्या लिखा है, five three four, centre centre में लिखा है और यहां है टू डबल एट, तो टू डबल एट ये, और यहां पर क्वेश्चन मार्क कर दिया। इसका मतलब वापस साफ है कि हमें इन नंबर से बाहर जो नंबर है उससे दो सौ अट्ठाईस कैसे आ रहा है, सेम इधर वो पैटर्न फॉलो करना पड़ेगा। अब एक चीज समझो, टू एटी एट इतना बड़ा नंबर अगर आ रहा है तो इतना बड़ा नंबर जो है वो इसके प्लस करने से आएगा या गुणा से आएगा। तो कुछ चीजें बेसिक कर लो कि सिर्फ प्लस से तो आंसर आएगा नहीं, कहीं ना कहीं उसका बड़ा नंबर तो करना ही पड़ेगा। उसके बाद आता है सेपरेट सेपरेट स्क्वायर कर ले तो क्या क्या हो सकता है, तो तरीका देखो, पांच का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर से हम नहीं पहुंच पाएंगे, जोड़ने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि इतना छोटा नंबर पांच का स्क्वायर पच्चीस है, उसमें सोलह और नौ जोड़ने से नहीं आ सकता, उससे पचास आता है। तो इसका मतलब है हमें संख्या जोड़ो, तो पांच और चार, पांच चार नौ, नौ और तीन कितना हुआ बारह। अब बारह से हमें दो सौ अट्ठाईस पर दो सौ अट्ठासी पे पहुंचना है, तो पहले प्लस करके चेक कर लेते हैं, पांच प्लस तीन प्लस चार, पांच और तीन आठ, आठ और चार बारह। अब आते हैं बारह से क्या करेंगे, तो बारह से स्क्वायर कर लो एक बार, ताकि नंबर थोड़ा सा बड़ा मिल जाए। तो बारह का स्क्वायर हुआ एक सौ चौवालीस, वन फोर्टी फोर, और यहां जो नंबर है वो है टू एटी एट। तो इसका मतलब ये नंबर अब तो आपको नजरों से साफ दिख गया होगा कि वन फोर्टी फोर टू एटी एट, इसका मतलब साफ दिख रहा है कि इस नंबर को दो से गुणा कर दो तो ये हो जाएगा यहां से आंसर। तो क्या पैटर्न बना दोस्तों कि जो नंबर दिए हैं उनको प्लस करके उसका स्क्वायर करो और स्क्वायर करके उसका स्क्वायर का डबल कर लो, तो स्क्वायर का डबल करने से आपको आंसर मिल जाएगा। तो नेक्स्ट वाला भी देखते हैं, लास्ट में है वन, वन प्लस टू और प्लस सिक्स, तो वन प्लस टू प्लस सिक्स, तो वन और टू कितना हो गया थ्री, थ्री सिक्स नाइन, ये नाइन, तो नाइन का स्क्वायर करते हैं तो नाइन का स्क्वायर कितना हो गया एटी वन, और एटी वन का कर देते हैं डबल, तो एटी वन का डबल कितना हो गया वन सिक्सटी टू। तो इस सवाल का आंसर कितना है वन सिक्सटी टू है। आया समझ में? ठीक है, तो यहां से ये वन सिक्सटी टू बनेगा।
ऐसे लाना है। चलो और आगे बढ़ते हैं। अच्छा हाँ, एक चीज और जानना, कभी अगर सवाल सोचो, यहां देख के मुझे ऐसा लगा कि अगर कभी एग्जाम में ऐसा सवाल आता, ठीक है, देखना वन या सिक्स टू, यहां मैं लिख दूं वन सिक्सटी टू और यहां आपसे पूछूं कि पांच तीन और चार, मतलब सवाल रिवर्स कर दिया है कि ये पहले दिया ना वो बाद में दिया हो। अगर ऐसा होता और फिर आपसे पूछा जाता कि इसका आंसर क्या है, तो मैं बता रहा हूं बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनके दिमाग में एक चीज आई होगी कि सर ये तो वन सिक्स और टू लिखा हुआ है, मतलब वन तो ये वाला, सिक्स ये वाला ना टू ये वाला, तो ये तो इधर से इधर कर रखा है, तो इसका आंसर वो क्या परोस देंगे, ये पांच, ये चार और तीन, फाइव फोर्टी थ्री, पांच सौ तैयलीस। आया समझ में? तो कुछ लोग जो है इसका आंसर सीधा सा ऐसे निकालना चाहते हैं कि जैसा सीधा हलवा सवाल आया है और हलवा सवाल परोस दिया, ये लो हलवा बना बनाया परोस दिया। तो ऐसा कभी मत करना, ठीक है, ध्यान रखना जब भी कोई सवाल आए तो उसका पैटर्न ढूंढना मैथ्स के लॉजिक से। ऐसा नहीं कि मैथ्स का लॉजिक गया उधर, आपने सीधा सा मूवी में जैसा देखा होगा कि एक गोली लग यहां से चल रही है, फिर बंदा घर से उठ के आ रहा है और उसको उस बंदूक की गन मतलब गोली को बुलेट को रोक रहा है, घर से उठ के आए, तो ऐसा लॉजिक यहां मत लगाना, ठीक है, अपने मैथ्स के लॉजिक जरूर लगाना, ठीक है दोस्तों। बड़े अगले सवाल की तरफ, तो देखो अगला सवाल क्या है, इसके चलते यहां पूछा है तो यहां का सेंटर नंबर क्या है। अब देखो आपके पास दो पैटर्न आ गए, तो दो पैटर्न दिए और तीसरा पैटर्न आपसे पूछा है, तो दो हिंट आपके पास पहले से अवेलेबल है। अब आते हैं कैसे, यहां का सेंटर नंबर कितना है, पंद्रह है, लेकिन यहां का सेंटर नंबर सौ है, तो इसका मतलब वो नंबर बहुत बड़ा है। अब यहां से देखो कैसे आ सकता है पंद्रह, तो यहां पर जब कभी ये पैटर्न आए, ये डिजाइन आए, तो ध्यान रखना इसका रिलेशन इसके साथ होगा, इसका रिलेशन इसके साथ होगा, मतलब रो एंड कॉलम वाली बात है। लेकिन उससे हमें बीच वाला पंद्रह लाना कैसे, तो छह इंटू दो करूं तो छह इंटू दो बारह, तीन इंटू चार करूं तो तीन इंटू चार बारह, तो बारह और बारह मिलकर पंद्रह नहीं ला सकते। अंतर देखते हैं, छह और दो का अंतर आया चार, चार और तीन का अंतर आया एक, इधर का अंतर चार है, इधर का अंतर एक है, तो चार और एक पांच, तो चार प्लस पांच में चार प्लस एक पांच करूं, फिर पांच को मैं तीन से गुणा करूं तो जाके ये आ सकता है। तो इधर चेक करो क्या हो सकता है, ग्यारह आठ में तीन का अंतर है, सात और छह में एक का अंतर है, तो तीन और एक का अंतर तो चार ही हुआ, चार से सौ तो लाना पॉसिबल ही नहीं है। तो इसका मतलब हुआ कि यहां से ना तो गुणा से हो रहा है ना प्लस से हो रहा है, तो गुणा से भी नहीं हो रहा है ना प्लस से भी नहीं हो रहा है, तो हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। और आगे एक तरीका है वो है कि जो बाहर बाहर के नंबर है इन सबको जोड़ लो, तो बाहर बाहर के नंबर छह प्लस तीन नौ, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, ये तो बाहर वाले जोड़ने से आ गए। लेकिन सेकंड में चेक करो क्या बाहर के जोड़ने से सौ आ पाएगा, पॉसिबल ही नहीं है। तो इसका मतलब देखो ना तो बाहर के नंबर जोड़े ना सामने आमने सामने कहीं इन्होंने प्लस गुणा किया है, तो फिर हमें थोड़ा एक स्टेप और आगे बढ़ानी पड़ेगी, और अगले स्टेप बढ़ाने का मतलब है कि हमें स्क्वायर तक जाना पड़ेगा फिर। तो देखो स्क्वायर करके चेक करते हैं, छह का स्क्वायर और इधर दो का स्क्वायर, तो छह का स्क्वायर तो कितना है छत्तीस, और दो का स्क्वायर कितना हुआ चार, तो छत्तीस और चार कितना हुआ चालीस, इधर आया चालीस। इधर भी चेक कर लेते हैं, तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, फिर देखते हैं अगर ये भी नहीं हुआ तो आगे बढ़ेंगे, तो तीन का स्क्वायर आया नौ, चार का स्क्वायर आया सोलह, सोलह और नौ कितना हुआ पच्चीस। तो यहां से पहले वाले में जोड़, यहां स्क्वायर करने से जोड़ा तो 40 आया, दूसरे में 25 आया, तो 40 और 25 का डिफरेंस अंतर, यहां अंतर कितना आ सकता है 15 आ सकता है। तो फिर सेकंड में चेक करते हैं कि यही चीज वहां पॉसिबल है क्या। तो यहां से 11 का स्क्वायर लेते हैं प्लस 8 का स्क्वायर, तो 11 का स्क्वायर हुआ 121, 8 का स्क्वायर हुआ 64, इनको जोड़ा जाए तो ये हुआ 185, क्लियर। और फिर आता है दूसरी तरफ, तो 7 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर, तो 7 का स्क्वायर कितना हुआ 49, 6 का स्क्वायर कितना हुआ 36, और यहां से इसको ऐड करें तो ये हुआ 85, तो यहां से आ रहा है 185, ये है 85, तो दोनों का डिफरेंस चेक करें तो दोनों का डिफरेंस कितना हुआ 100, ये बैठ गया परफेक्ट आपका 100। इसका मतलब हुआ कि आमने सामने जो संख्या है उनका क्या कर रखा है स्क्वायर, और फिर उनका लिया है डिफरेंस। तो लास्ट वाले में चलते हैं, लास्ट वाले का आंसर क्या आएगा फिर। तो लास्ट वाले में देखो एक का स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर, एक का स्क्वायर एक, सात का स्क्वायर उनचास, मतलब ये आया फिफ्टी, पचास। और इधर वाला में देखा है तो नौ का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर, तो नौ का स्क्वायर एटी वन, दस का स्क्वायर सौ, मतलब हो गया वन एटी वन। अब इनका डिफरेंस, डिफरेंस देखें, डिफरेंस का मतलब हमेशा प्लस माइनस वन देखना, बड़े में से छोटा घटाना बस। तो 181 में से 50 घटाओ तो ये हुआ 131, तो इसका आंसर आना चाहिए 131, तो ऑप्शन नंबर यहां से ये 131, ठीक है। तो ये थे आपके मैट्रिक्स का सिर्फ पहला पार्ट, मतलब एक शुरुआत मैट्रिक्स की। मैट्रिक्स का टॉपिक बहुत अच्छा होने वाला है, बहुत बड़ा होने वाला है और शानदार होने वाला है, क्योंकि इसमें हमारे दिमाग के घोड़े बहुत घूमने वाले हैं। तो यहां से स्क्वायर भी, स्क्वायर नहीं याद हो तो स्क्वायर याद कर लेना, स्क्वायर और क्यूब अच्छे से याद होंगे तो आपको सवाल करने में आसानी रहेगी, ठीक है। तो ये था मैट्रिक्स का सिर्फ पहला पार्ट। अब इसका अगला सेकंड पार्ट, थर्ड पार्ट जो भी हम आगे पढ़ेंगे सेकंड थर्ड में, थोड़ा थोड़ा पढ़ो, रोज पढ़ो, अच्छी प्रैक्टिस करो, जो भी कोई एग्जाम आ जाए बस पहले एग्जाम में निकल जाओ, ठीक है दोस्तों। रोज मैं मैथ्स और रीजनिंग की वीडियो आपके लिए बना रहा हूं, तो कंटिन्यू मेरे साथ बने रहो, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में।